ये है डेढ़ करोड़ का विनर जो पिछले मैच का था इंडिया ऑस्ट्रेलिया का, जो कि ऑस्ट्रेलिया जीत गई थी। ये है ड्रीम टीम के प्लेयर्स, इनमें से भी तीन प्लेयर यहाँ पे चले नहीं थे अच्छे इनके, एक पटेल और एक ए सिंह, बाकी सारे लोग चले थे। और मज़े की बात यह है कि इनमें से अपने फेवरेट जो कैप्टन चले थे उनके बारे में हमने अपने वीडियो में बताया था कि ऐसे कैप्टन आप लोग रख सकते हो, और Telegram पे भी बताया था हमने। वैसे आज का जो प्राइस पूल है वो टोटल यहाँ पे 52 करोड़ का है। चार टीम आपके लिए बनाया है हमने, हमने आपके लिए कम से कम चार ग्रैंड लीग। देखो दोस्तों, अगर आप लॉस में जा रहे हो देन आप ऐसा करो कि आप ये दो जो होते हैं ना वो खेला करो, मतलब इतने ज़्यादा अमाउंट का नहीं, बट हाँ अगर बहुत लॉस में जा रहे हो देन आप ट्राई कर सकते हो इन सारे छोटे छोटे लीग्स को जिसमें सिर्फ दो ही लोग रहेंगे। ओके, तो मैंने टीम बनाया है आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक मिनट, मैच के लास्ट लास्ट पॉइंट तक यहाँ पे सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं Telegram पे, हर एक चीज़ शेयर करते हैं। सत्रह अठारह सौ दो हज़ार फॉलोअर होंगे, ज़रूर से इसको ज्वाइन करना। लास्ट लास्ट मैच तक टीम बना के आपको भेजते हैं, सारी चीज़ें करते हैं आपके लिए, ठीक है। एलिस फ्लॉप हो गए थे, अदरवाइज देखो कितने सारे प्लेयर, मैक्सवेल चले थे, यहाँ पे रवि बिश्नोई चले थे, बैंड्रॉफ चले थे, यहाँ पे टी हेड भी चले थे, सूर्य कुमार यादव भी थोड़े बहुत चले थे, गायकवाड़ चले थे, जसवाल आउट हो गए थे। हालांकि मैंने बोला था कि कैप्टन आप लोग सेम ट्राई मत करना, गायकवाड़ को ले सकते हो। Make sure last last time तो आपके लिए ना एकदम जो भगवान साबित प्लेयर्स होते हैं ना उनको हम आपके साथ शेयर करते हैं, ज़रूर से ज्वाइन करना। और चलिए आज आपके लिए चार टीम बना चुके हैं। पहले तो आप लोग कॉपी मत करना, चारों टीम को दिखाऊंगा पूरे लॉजिक के साथ। पहले तो प्लेइंग प्लेइंग इलेवन शेयर करते हैं आपके साथ, क्योंकि देखो वो ज़रूरी है। सबसे पहले एवरेज स्कोर बता दूं, 200 के करीब एवरेज स्कोर जाने वाला है। भाई लोग वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना, Telegram ज्वाइन करना भूलना ही मत। यूनिक GAMEPLAY सर्च करके करो, लिंक काम नहीं कर रहा है तो सर्च करके करो, लिंक काम कर रहे हैं ज्वाइन कर लो। ओके सो चलिए अब यहाँ पे शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम रायपुर में ये मैच होने वाला है और यहाँ पे स्पिनर्स एंड पीसर्स पेसर्स दोनों विकेट लेते हैं यहाँ पे। और आपको यहाँ पे मैं बता दूं तो सबसे पहले इंडिया के प्लेइंग इलेवन को शेयर करें तो यहाँ पे आपको सेम जो चीज़ें हैं, ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। ईशान किशन आपको खेलते हुए दिख जाएंगे, साथ ही साथ आपको सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, गायकवाड़, जसवाल, रिंकू सिंह और टी वर्मा शायद ना खेलें। अगर टी वर्मा खेलते हैं तो यहाँ पे आपको श्रेयस अय्यर खेलते हुए नहीं दिखेंगे, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली चांस ये है कि श्रेयस अय्यर खेलें और आपको तिलक वर्मा खेलते हुए ना दिखें। तो ये दोनों में से ही चेंज होगा, कोई एक आएगा, ठीक है, क्लियर। यहाँ पे आपको अक्षर पटेल देखने को मिलेंगे और अक्षर पटेल के साथ साथ यहाँ पे एक चीज़ और शेयर करूंगा, ए सिंह, बिश्नोई और यहाँ पे ए खान, ये प्लेयर्स खेलने वाले हैं। अब प्रसिद्ध कृष्णा खेलेंगे, अदरवाइज यहाँ पे आपको उनके जगह पे सुंदर देखने को मिलेंगे, प्रसिद्ध कृष्णा या सुंदर।
मोस्ट प्रोबेबली चांस तो यही है कि शायद से सुंदर खेल ले, लेकिन यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा भी खेल सकते हैं इस मैच के लिए। अगर प्रसिद्ध कृष्णा खेल रहे हैं देन प्रसिद्ध कृष्णा को हम लोग सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज हम लोग सुंदर को सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, क्योंकि बॉलिंग तो वो आखिर कराने ही वाले हैं, इंडिया के बॉलर्स को तो लेना ही है। ठीक है, क्लियर इंडिया का प्लेइंग इलेवन। अब बात करते हैं कितने नंबर पे खेलने वाले हैं, कौन-कौन से प्लेयर। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़, यशस्वी जायसवाल और थर्ड पे आपको ईशान किशन खेलते हुए दिख जाएंगे जो यहाँ पे हैं, और फोर्थ पे आपको खेलते हुए दिख जाएंगे सूर्य कुमार यादव एंड फिफ्थ नंबर पे आपको खेलते हुए दिख जाएंगे श्रेयस अय्यर। डन। अब ये पांच प्लेयर जो है, मेरे को नहीं लगता कि ये पांच प्लेयर को छोड़ के आपको कोई और प्लेयर की तरफ जाना पड़ेगा इंडिया की तरफ से, क्योंकि पांचों प्लेयर फॉर्म में है और बहुत अच्छे प्ले करते हैं। इस ग्राउंड पे भी स्पिनर्स को भी सपोर्ट है, पेसर्स को भी सपोर्ट है। डन। अब बात करते हैं इधर के, अब बाकी प्लेयर्स को लेने का तुक क्या बनता है आपको? नहीं बनता। रिंकू सिंह को लेने का बनता नहीं, क्योंकि इतने खतरनाक खतरनाक प्लेयर ऑलरेडी है। रिंकू सिंह के उस केसेस में आप ले सकते हो अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है, ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है, इंडिया का बॉलिंग लाइन अच्छा नहीं है अभी के डेट से, बैटिंग लाइन बहुत स्ट्रांग है। जो हम इंडिया के होके ऐसा बोल रहे हैं, आपको क्या लगता है क्या इंडिया के बॉलिंग लाइन में कुछ सुधार होना चाहिए? क्योंकि इसीलिए सुधार के कारण से ही यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा को हटाया जा रहा है, क्योंकि रन बहुत ज़्यादा दे रहे हैं हर एक मैच में। ठीक है, तो बैटिंग लाइन तो बहुत ही बेटर है, और अगर फर्स्ट ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रही है देन हम लोग सो, थोड़ा सा सोच सकते हैं अपने रिंकू सिंह की तरफ से। डन। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पे जो प्लेइंग इलेवन है ये आपको बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हम आपको नहीं बताएंगे, आप लोग यहाँ पे कुछ मिस्टेक कर दोगे। टीम्स भी आपके साथ शेयर करेंगे, हर चीज़ आपके साथ शेयर करेंगे, आपके सामने एक टीम भी बनाएंगे, सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक देखना आप लोग, ठीक है। सबसे पहले इनके तरफ से बात करें कौन-कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे मैक्सवेल नहीं खेलने वाले, स्मिथ नहीं खेलने वाले, कुछ ऐसे ऐसे टॉप प्लेयर्स हैं जो नहीं खेलने वाले, स्टोनिस नहीं खेलने वाले, तो कुछ चेंजेस तो होने वाला है ना। इंडिया अगर दो में से एक मैच जीत गया वो जीत गया ये T twenty, T twenty I, और अगर ऑस्ट्रेलिया दोनों मैच, ऑस्ट्रेलिया को जीतना है तो दोनों मैच लगातार जीतना पड़ेगा उसे। डन, पांच मैचेस होने वाला है ना, ठीक है। तो सबसे पहले मिथु वेड खेलने वाले हैं, यहाँ पे जे फिलिप्स फिलिप खेलने वाले हैं, और यहाँ पे आपको टी हेड खेलते हुए दिखेंगे, ट्रेविस हेड खेलते हुए दिखेंगे, और यहाँ पे बेन भाई खेलते हुए दिखेंगे। डन। अब आपको यहाँ पे साथ ही साथ यहाँ पे एम शॉट खेलते हुए दिख जाएंगे, हार्डी खेलते हुए दिख जाएंगे, और यहाँ पे बॉलर्स की तरफ से मेरे को नहीं लगता कि कोई चेंजेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर मिलता भी है तो यहाँ पे सेंगा को हटा के किसी और को लिया जा सकता है, बट मोस्ट प्रोबेबली यही चार बॉलर्स होने वाले हैं। डन। अब बात करते हैं कितने नंबर पे कौन खेलने वाला है। तो अगर खेलने की बात करें तो आपको पता ही है सबसे पहले ट्रेविस हेड उतरते हैं, और अगर बात भी हो रहा है तो इनके तरफ से ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एम शॉट उतरते हुए आपको दिखते हैं। हालांकि एम शॉट को बहुत अपने इंडिया के बॉलर्स तंग करते हैं, तो एम शॉट यहाँ पे या तो अच्छे ही खेल जाएंगे या तो इन्हें आउट ही कर दिया जाएगा। तो ग्रैंड लीग के लिए किसी एक दो टीम में आप रख सकते हो, चार टीम पांच टीम बना रहे हो। ग्रैंड लीग के लिए एक टीम नहीं बनाया जाता, आपको भी पता होता है, एक टीम लक बाई लक जीतते हैं। मतलब एक टीम किसी को बता रहा हूँ मैं, ग्रैंड लीग अगर विन करना है आपको तो तीन चार टीम पांच टीम आपको बनाना पड़ेगा, चार टीम कम से कम ब्रदर, ठीक है, अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ, हर एक कॉम्बिनेशन आपके साथ शेयर करेंगे, समझ रहे हो ना मेरी बातों को आप। तो दूसरे नंबर पे एम शॉट उतर जाएंगे, थर्ड नंबर पे इनके तरफ से आपको जे फिलिप उतरते हुए दिख जाएंगे आपको। तो जे फिलिप को आप लोग थर्ड नंबर पे सेलेक्ट कर सकते हो। एक तो प्लेयर का सिलेक्शन भी होता है, पता है आप क्या करते हो, एक अगर आप ग्रैंड लीग के लिए कर रहे हो ना तो ग्रैंड लीग के लिए कुछ डिफरेंट अपने को करना पड़ता है। अगर फर्स्ट साइड से अगर मान लो कि ऑस्ट्रेलिया बैटिंग कर रही है जिस पोजीशन पे, तो हम लोग जे फिलिप्स को ट्राई कर सकते हैं क्योंकि सिलेक्शन कम है और लोग ज़्यादा सिलेक्शन वाले लोगों के तरफ ही जाते हैं, वो ये सोच के कि ये रन मार देंगे, और जाहिर सी बात है अच्छे प्लेयर्स को ही ज़्यादा लोग सेलेक्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना, कुछ केसेस में जैसे टीम के अंदर चेंजेस हुआ है, आपको क्या लग रहा है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कितने नए नए प्लेयर्स हैं, आप खुद देखो। वर्ल्ड कप वाले प्लेयर इधर ज़्यादा दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे हैं, जैम्पा भी खेलते हुए नहीं दिख रहा है आपको। तो वही चीज़ है, सिलेक्शन कम जिसका है आपके लिए वो बेटर प्लेयर है। तो अगर देन अगर फर्स्ट में लॉस के लिए बताया मैंने, दो बंदे, एक आप और एक वो, बस वही खेलो, ठीक है। और ग्रैंड लीग के लिए खेल रहे हो तो आप थोड़ा सा डिफरेंट ट्राई करो, लाइक ग्रैंड लीग में आप जे फिलिप्स को फिलिप को ले सकते हो। अब मैंने बता दिया थर्ड पे ये उतरने वाले हैं, फोर्थ पे उतरने वाले हैं यहाँ पे बेन भाई, फोर्थ पे बेन भाई उतरने वाले हैं, ठीक है, ध्यान रखियो आप लोग। और फिफ्थ पे उतरने वाले जो प्लेयर हैं उनका नाम है, सीधा सीधा अभी तो निकल के आ रहा है कि यहाँ पे आपको एम वेड खेलते हुए दिख जाएंगे, देन यहाँ पे ट्रेविस हेड खेलते, सॉरी टी डेविड खेलते हुए दिख जाएंगे। डन। अब यहाँ पे नेक्स्ट में आपको आ, वो सॉरी दोस्तों मैंने एक मिस्टेक कर दिया शायद आपके साथ, मैंने मिस्टेक करा है, एक minute, sorry, I am really sorry. Travis Head first पे, एम शॉर्ट थर्ड पे, जे फ्लिप फोर्थ पे, हार्डी, डन। फिफ्थ पे बेन, सिक्स पे एम वेड, सेवन पे बेन भाई, Tim David, sorry Tim David, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बेन खेलते हुए आपको दिख जाए, है ना, या फिर बेन को थोड़ा पहले खिला ले। डन। चार तो मैंने बता दिया इधर से, एक इधर से फिलिप भाई, दो और तीन और चार, है ना। अब चलिए बॉलर में कोई खास चेंजेस नहीं है। अब आपके साथ डायरेक्ट टीम शेयर करते हैं, क्योंकि देखो कंफर्म कुछ इनके तरफ से भी थोड़ा बहुत चेंजेस तो नहीं है, क्योंकि डायरेक्ट ही दिखने की तरफ चेंज का सवाल ही नहीं पैदा होता, क्योंकि प्लेयर्स ज़्यादा है नहीं, है ना। बॉलर की तरफ से कुछ ज़्यादा ले लो वो बात अलग है, बट बॉलर भी सेम रहने वाला है। अब आपके साथ शेयर करते हैं टीम को। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ टीम की शेयर करने से पहले कि इसमें जो हम बनाए हैं टीम वो एक और चेंजेस थोड़ा बहुत करेंगे और वो आपके साथ देन हम Telegram पे शेयर करेंगे। अब देखो Telegram की बात हम क्यों करते हैं, आप लोग बोलते हो कि Telegram की बात आप क्यों करते हो, हर एक यूट्यूबर Telegram का बात क्यों करता है। देखो सबसे पहले आप मेरे चैनल पे आए हो, आपका दिल से स्वागत है आपके भाई के चैनल पे। सबसे पहले भाई आपका ज़्यादा लॉस नहीं होने देगा, जहाँ तक आप सेफ रहो वहाँ तक आपको सेफ रखेगा। जहाँ तक मेरे को, मैं जिस गली से गुजरा हूँ मेरे को पता है कि मेरे को कैसे चलना है, आपको भी मैं उसी तरह से चलाना चाहूँगा कि आपका लॉस ना हो, है ना। तो बोल रहा हूँ एक से दो प्लेयर वाला खेलना, ग्रैंड लीग के लेकर चार टीम बनाओ, चार टीम में आप सेफ रहोगे, टेंशन ना लो। और अगर आपको ग्रैंड लीग जीतना है तो, अगर आपको सीधा प्रॉफिट ही प्रॉफिट मतलब इनकम करना है डेली बेसिस पे, तो वो सिक्सटी दो प्लेयर जो होते हैं ना आप और वो वो खेलो आप, समझ गए बात को। अब चलिए मैं आपको टीम शेयर करता हूँ। मैंने टीम में पता आपके साथ सात टीम शेयर करूँगा, सात टीम, पाँच से सात टीम नहीं बता रहा हूँ मैं, पाँच से सात टीम शेयर करूँगा और उसमें मैं डिफरेंट डिफरेंट करके और आपको मैं शेयर करूँगा Telegram पे फाइनल। अब Telegram की बात मैं कर रहा था, Telegram पे क्या होता है ना कि देखो अब जो टीम का लाइनअप आ गया, ओके, अब वो जो आ गया टोटल की पिच का रिपोर्ट आ गया, ये हो गया, टॉस का रिपोर्ट आ गया, तो उसके मुताबिक जो होते हैं ना किसको सपोर्ट ज़्यादा मिलेगा, किस बॉलर को फर्स्ट वाले इनिंग को बॉलर को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, सेकंड वाले को बॉलर सपोर्ट, ये सब चीज़ें होती है, ठीक है। पेसर्स को सेकंड वाले इनिंग में ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिल पाता है ना, तो यहाँ पे यही सीन हो रहा है क्योंकि शीत शीत जो होता है ना वो तंग करता है, समझ रहे हो ना आप। इसीलिए अब वीडियो अपलोड करना थोड़ा सा लेंदी हो जाता है क्योंकि उस टाइम पे आप भी कंफ्यूज हो जाएगा। वीडियो देखोगे, वीडियो देखने में आपको पहले नंबर पाँच मिनट दस मिनट लग जाएंगे, उसके बाद आप सोच लो इतना कि अगर मेरे को खुद बनाना है तो उसमें भी टाइम लगता है, टीम को कुछ चेंजेस करने हैं तो। और Telegram पे क्या होता है, डायरेक्ट चेंज करा, डायरेक्ट फोटो डाल दिया, है ना, समझ गए। चलिए सबसे पहले फर्स्ट टीम की बात करते हैं। तो फर्स्ट में हमने इंडिया के पक्ष से बनाया है कि इंडिया अगर फर्स्ट टॉस जीत के या फिर कुछ भी कंडीशंस में अगर फर्स्ट बैटिंग कर रही है, फर्स्ट इंडिया बैटिंग कर रही है, देन उस केसेस में मैंने यहाँ पे ये टॉप प्लेयर्स को लिया है जो आपके सामने ये टॉप प्लेयर्स हैं। और इसमें आप फर्स्ट बैटिंग की बात कर रहे हो तो ये चार प्लेयर्स आपके लिए बेटर रहेंगे मेरे ख्याल से, और आप जा सकते हो आंख मूंद के ये प्लेयर्स के साथ, इन प्लेयर्स के साथ फर्स्ट बैटिंग करिए। मैं बोलूँगा इंडिया की तरफ से चार प्लेयर्स आपके लिए सेफ रह सकते हैं, चार प्लेयर की तरफ से जाओ। अगर ज़्यादा आपको डर लगता है तो थोड़ा ग्रैंड लीग के लिए तो आपको टॉप प्लेयर्स को थोड़ा बहुत चुनना ही पड़ता है, अदरवाइज आपका नंबर थोड़ा घट जाता है ना। लेकिन ग्रैंड लीग में थोड़ा डिफरेंट भी अपन जाते हैं और डिफरेंट जाना पड़ता है। अब इसमें क्या होता है ना कि मान लो कि इंडिया के अपने बॉलर्स दो विकेट हो ले लिए, प्रसिद्ध कृष्णा नहीं खेल रहे, इंडिया के एक और बॉलर को हम लोग लेंगे, या तो अक्षर पटेल को ले लें, किसी को ले लें, ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। पेसर्स को सपोर्ट ये और यहाँ पे स्पिनर्स भी ले, विकेट लेते हैं, ठीक है। इनको मैंने इस बेसिस पे लिया था कि अगर चौके छक्के बहुत देते हैं ये, उस केसेस में अगर एक भी कैच आउट हो गए तो चलो कुछ तो पॉइंट आ जाएगा, इस तरह से लिया। प्रसिद्ध कृष्णा मेरे को यकीन नहीं है, लेकिन विकेट लेते हैं, लेकिन रन बहुत ज़्यादा देते हैं। रन से क्या मतलब है, विकेट लेते हैं, है ना। चलिए रवि बिश्नोई तो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इनके तरफ से विकेट्स गिरेंगे अगर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, तो एम वेड यहाँ पे आपको खेलते हुए दिखेंगे, हार्डी यहाँ पे खेलते हुए दिखेंगे आपको, और कुछ फ्लिप भी खेलते हुए दिख सकते हैं जो फ्लिप विकेट कीपर में है, और टीम डेविड भी खेलते हुए आपको दिख जाएंगे इस केसेस में। थोड़ा सा चेंजेस करूंगा इस टीम में क्योंकि यहाँ पे लाइनअप जो प्लेयर का था, ये लाइनअप बन, जो आया प्लेइंग इलेवन उसके बाद का ये, उसके पहले का ये टीम है। तो बेंड्रॉप इनके तरफ से और हार्डी यहाँ पे विकेट्स लेते हुए आपको दिख जाएंगे और खेलते हुए भी दिख जाएंगे। तो हार्डी एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बोलूँगा, हार्डी भी सेफ जोन के लिए रहेंगे। सेफ आ, मैं बोलूँगा हार्डी को भी आप लोग थोड़ा बहुत टीम में ज़रूर से रखना हार्डी को। तो मैं बोलूँगा किसी केसेस में चाहे कुछ भी हो जाए हार्डी को ज़रूर से अपने टीम में रखना। Done, okay. Captain vice captain मैं बाद में बताने वाला हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन अभी आप लोग कॉपी मत करना, मैं अभी ही बता दूंगा, टेंशन ना लो। सेकंड टीम हमने जो बनाया है, ये सेकंड टीम मैंने इंडिया के ही बेसिस बनाया है कि इंडिया के अपने के यहाँ पे पांच प्लेयर्स हो गए, जो पांच प्लेयर्स शुरुआत में उतरेंगे, है ना। तो अब इन प्लेयर्स को अच्छे खासे इंडिया बैटिंग कर रही है तो अच्छा खासा पॉइंट बनने वाला है, नो डाउट। लेकिन यहाँ पे किसी को आप लोग इग्नोर कर सकते हो, इन पांच में से किसी एक को इग्नोर कर सकते हो, चाहे तो आप ईशान किशन को इग्नोर कर दो या तो आप यहाँ पे यशस्वी जायसवाल को इग्नोर कर दो। दो प्लेयर्स मेरे को ऐसे लगते हैं कि ये आउट हो जाते हैं, ठीक है। मैंने हर वीडियो में बोला है कि अभी भी बोल रहा हूँ कि गायकवाड़ एक ऐसे प्लेयर हैं, मैं रेड में करके आपको दिखाऊं तो मैं बताता हूँ, गायकवाड़ एक ऐसे प्लेयर हैं जो जल्दी आउट नहीं होते, रन मारते हैं। डाउट आपका क्लियर कर दिया हमने। अब बात करते हैं कि उस केसेस में आप यहाँ पे जसवाल या फिर किशन को इग्नोर कर सकते हो। मैं बोलूँगा किशन को इग्नोर करना, जसवाल एक ऐसे प्लेयर हैं, रन मारते हैं नो डाउट, लेकिन यहाँ पे आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं। और यहाँ पे चाहो तो आप यहाँ पे श्रेयस अय्यर पाँच नंबर पे खेल रहे हैं, देन आप श्रेयस अय्यर को इग्नोर कर देना, मैंने जैसे कि पिछले मैच में करा था, ठीक है। यार श्रेयस अय्यर अच्छे पिक हो सकते हैं, अगर विकेट तो गिरेगा ही गिरेगा, जाहिर सी बात है इंडिया की तरफ से विकेट गिरेगा, और उस केसेस में आप एक को तो इग्नोर करना पड़ेगा, चाहे आप किसी को भी करो, क्योंकि विकेट्स गिरेगा तो यहाँ पे हार्डी और बेनड्रॉप एलिज यहाँ पे आएंगे, विकेट्स तो वो लेंगे, ये तो मेरे को पूरा पूरा भरोसा है। तो आप लोग रिस्क रहेगा, थोड़ा बहुत रिस्क के साथ चलना पड़ेगा। तो इस टीम में अगर ये लोग ना भी लेते तो भी एक ये बंदा विकेट ले लेगा, इसीलिए एक हमने रखा है, कोई ना कोई को तो ले लेगा ये, है ना। तो उस केसेस में भी अपने थोड़ा बहुत मैनेज कर लेते हैं। ड्रीम टीम में सिर्फ बंदा आ जाए, कोई भी ड्रीम टीम में आ जाए, अपने को वही मतलब होता है, है ना। ड्रीम टीम में कोई एक आ जाए, है ना, रिस्क ज़्यादा नहीं, है ना। चलिए, तो विकेट्स लिया तो ये भी पॉइंट तेरा बंदा, और ड्रीम टीम में अगर मान लो ईशान किशन का लिए, फिर किसी का भी लिए, जसवाल के लिए, तो अगर जसवाल अच्छा खासा पॉइंट देते तो हमें दिक्कत क्या है, है ना। अब इंडिया की तरफ से हमने दो अक्षर पटेल को लिया है और रवि बिश्नोई को लिया है। अक्षर पटेल को फर्स्ट बैटिंग कर रही है इंडिया, तो थोड़ा सा प्रेशर रहेगा, तो अक्षर पटेल को आप लोग थोड़ा बहुत चाहो तो थोड़ा चेंजेस अगर होता है तो अक्षर पटेल की जगह पे किसी और को भी ले सकते हो, बट अक्षर पटेल यहाँ पे अच्छे कुछ साबित हो सकते हैं, देन आप लोग ट्राई कर सकते हो अक्षर पटेल को, अच्छे पॉइंट आपके लिए दे सकते हैं, मतलब कुछ अच्छा दे सकते हैं। हालांकि जाहिर सी बात है इंडिया के बॉलर्स अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे, इतने सारे लगातार मैचेस में इतने रन्स दे रहे हैं, नो डाउट यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा भी बहुत कोशिश कर रहे हैं, और यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को ज़रूर से मिलेगा। और टीम्स के जैसे जैसे मैचेस हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है ऐसे चेंजेस वो लोग करेंगे अपने ऊपर। बस ये हो गया। तो इनके तरफ से देन वही चीज़ मैंने एमोइड को चुना है, टिम डेविड को चुना है, हार्डी को चुना है, बस तीन प्लेयर्स को। हालांकि मैं यहाँ पे किसी फिलिप के साथ भी जाना चाहूँगा, जे फिलिप जो है तो आप चाहो तो चेंज कर सकते हो टीम डेविड को हटा के, टी डेविड को इग्नोर करके डायरेक्ट से आप यहाँ पे विकेट कीपर की जगह पे उन्हें ले सकते हो, नो डाउट। एम वेड को भी रख सकते हो और चाहे तो टी हेड को इसके अंदर ऐड कर लेना, चाहो तो एम वेड को इग्नोर करके आप टी हेड को रख लेना, ठीक है। ऐसा भी रख सकते हो, नो डाउट, इसको भी रख सकते हो, ठीक है। थर्ड टीम में हमने जो बनाया है, अब इसमें हमने सीधा सीधा रखा है यहाँ पे प्लेयर्स तो उतना ही रखा है, एक दो तीन चार पाँच यहाँ पे प्लेयर्स रखा है हमने, पाँच प्लेयर रखा है। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे ट्रेविस हेड अच्छे खेल सकते हैं। उस केसेस से मैंने अगर फर्स्ट ये लोग बैटिंग कर रहे हैं, फर्स्ट ये लोग बैटिंग कर रहे हैं, कौन, ऑस्ट्रेलिया या फिर इंडिया ही बैटिंग कर रही है, देन इंडिया, हाँ इंडिया के ही केसेस मैंने बनाया है कि अगर देखो इंडिया बैटिंग कर रही है फर्स्ट तो यहाँ पे उनके लिए थोड़ा बहुत अच्छा हो सकता है, बट ऐसा होता है कि अगर इंडिया के प्लेयर अच्छे खासे रन बना देते हैं ना दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने उस जगह पे आ, टी हेड को रखा है, टी हेड चेस करेंगे। अगर जसवाल अच्छा चलते हैं तो वाइस कैप्टन हमने इन्हें ले लिया है। अगर जसवाल को भी इस मैच में, हालांकि कैप्टन पर भी ध्यान मत देना, कैप्टन में ट्रेविस हेड को लिया है, ट्रेविस हेड को इसलिए लिया है क्योंकि अगर फर्स्ट इंडिया बैटिंग कर रही है तो यहाँ पे अच्छे खासे अगर रन बनाते हैं तो टी हेड उनके तरफ से कुछ कमाल कर सकते हैं, कोई ठिकाना नहीं है इनका। तो अच्छे प्लेयर हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, सारे टीम पे जो बॉस होता है वो यही है इधर अभी ट्रेविस हेड है, क्योंकि सारे नए प्लेयर्स हैं तो बॉस तो आप बोल ही सकते हो। तो ये प्लेयर अच्छा इस मैच के लिए साबित हो सकता है। देन आप लोग ट्राई कर सकते हो, कुछ चेंजेस होगा मैं Telegram पे शेयर करूँगा चेंजेस करके टीम भी, आप टेंशन इस चीज़ के लिए ना हो। लेकिन यहाँ पे इनके तरफ से दो प्लेयर्स, एलिस को भी हमने लिया है, बेनड्रॉफ को लिया है। देन इस टीम में से हम अगर आ, बात करें तो किसी एक को इग्नोर भी कर सकते हैं इंडिया की तरफ से अपने किसी प्लेयर को, या तो हम श्रेयस अय्यर को इग्नोर कर दें। श्रेयस अय्यर को इग्नोर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी प्यारे प्यारे बैट्समैन है, या तो आप शुरुआत के ही प्लेयर्स को इग्नोर करो, मैं तो बोलूँगा शुरुआत श्रेयस अय्यर को मैं नहीं बोलूँगा कि इग्नोर करो आप, शुरुआत के प्लेयर्स को किसी को इग्नोर करो, या तो आप जसवाल को इग्नोर करो। मैंने वाइस कैप्टन तो दिया है लेकिन कुछ चेंजेस आप कर सकते हो। वाइस कैप्टन कैप्टन मैंने बोला कि बाद में भी मैं आपको बताता हूँ कि कौन से केसेस में ये भी होता है, कौन से केसेस में किसको लेना होता है, ये भी आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं नेक्स्ट वीडियो से भी इसे इंप्रूव करने की कोशिश करूँगा नेक्स्ट टाइम से, टेंशन ना लो आप लोग। लेकिन मैंने इस चीज़ के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए यहाँ पे मैंने ज़्यादा नहीं करा था, लेकिन यहाँ पर ट्रेविस हेड इस केस में कैप्टन के लिए सही रहेंगे। वाइस कैप्टन आप लोग सीधा सीधे यहाँ पे आ, या तो ईशान किशन को फेंक दो, या तो आप ऋतुराज गायकवाड़ को वाइस कैप्टन के रूप में फेंक दो, बढ़िया रहेंगे, है ना। और यहाँ पे अगर विकेट्स भी लेते हैं तो आपके लिए कुछ साबित हो सकते हैं। अगर जसवाल को आप लोग हटा दो तो हो सकता है, नहीं तो ईशान किशन को डायरेक्ट आप ईशान किशन को ना चुनो, इनके तरफ से आप उसको चुन सकते हो जे फिलिप को। डन। यहाँ पे जो चौथा टीम है ये मैंने बनाया है, इस टीम को हमने जो बनाया है ये उसी बेसिस पे बनाया है कि यहाँ पे प्लेयर्स को मैंने थोड़ा सा मिस करा है, मैंने श्रेयस अय्यर को हटा दिया है। और ये मैंने बनाया है ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है, देन यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हमने विकेट्स अगर अपने इंडिया के प्लेयर्स ले रहे हैं तो यहाँ पे एम शॉट को नहीं लिया है, हालांकि एम शॉट भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं नो डाउट, लेकिन एम शॉट को हमने नहीं लिया है दोस्तों। यहाँ पे मान लो रवि बिश्नोई या फिर कोई भी ऐसे बॉलर आते हैं जो यहाँ पे आके अपने ऑस्ट्रेलिया के किसी प्लेयर्स का विकेट ले लें, तो यहाँ पे आपको जैसे कि लाइक एम शॉट का विकेट ले लें तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस जे फिलिप की तरफ से देखने को मिल सकता है। देन ट्रेविस हेड टिके रहते हैं, तो ट्रेविस हेड फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि ट्रेविस हेड उस मैच के लिए की रह सकते हैं और आपको अच्छे खासे पॉइंट वो दे देंगे ट्रेविस हेड। तो ट्रेविस हेड को एज ए कैप्टन हमने चुना है। चेस करते हुए यहाँ पे आप लोग को ईशान किशन को मतलब भले ही चुना है, लेकिन यहाँ पे आप लोग ईशान किशन को भी चुन सकते हो वाइस कैप्टन के रूप में, आप गायकवाड़ को, को भी चुन सकते हो, आप जसवाल को भी चुन सकते हो। एक एक टीम में यहाँ पे ट्राई कर सकते हो आप, मतलब वाइस कैप्टन, कैप्टन आप लोग टी हेड को रखना और यहाँ पे वाइस कैप्टन रखना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ विकेट्स अगर ये गिराते भी हैं तो परवाह ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे फिर भी बॉलर्स को ज़्यादा रखा है क्योंकि बॉलर्स इनकी तरफ से थोड़ा टाइट रहेंगे, तो यहाँ पे कुछ प्लेयर्स को इग्नोर कराएं, या तो किसी शुरुआत के ही किसी प्लेयर को इग्नोर करना पड़ेगा, या तो अगर टिकते हैं तो फिर ठीक है, बढ़िया है, बट मेरे को यही डर बना रहता है थोड़ा सा। बट अगर रन थोड़ा थोड़ा ही बना देता है तो चल चलने वाला है, लेकिन विकेट्स इतने सारे लोगों में से दो लोगों में से एक विकेट तो ही लेने ही वाले हैं। ये ऐसे प्लेयर्स हैं आपके ड्रीम टीम में आते ही हैं और विकेट्स लेते हैं तो एलिस बहुत विकेट लेते हैं, नहीं लेते तो यहाँ पे आपको शायद इनकी तरफ से कुछ नुकसान भी देखने को मिलता है, लेकिन अच्छे बॉलर हैं, मैं पहले आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब आपके सामने मैं उस बेसिस पे एक नया टीम बनाता हूँ, जिस बेसिस पे यहाँ पे प्लेइंग इलेवन आया है उस बेसिस पे एक नया सा टीम बना के आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, क्योंकि वो ज़रूरी है। चलो तो यहाँ पे शुरुआत में मैंने यहाँ पे एम शॉट आने वाले ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, तो एम शॉट को हम लोग इग्नोर कर देंगे। अगर मान लो कि ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है उस केसेस में मैं टीम बना रहा हूँ, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है उस केसेस में आपकी आंखों के सामने टीम बना रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ पे आप देखो मैं सीधा सीधा एम शॉट को इग्नोर कर दूंगा क्योंकि फर्स्ट में उतरने वाले हैं टॉप ऑर्डर पे, तो मैं ट्रेविस हेड को इस मैच के लिए ले लूँगा। फर्स्ट बैटिंग कर रही है लोग तो इनको तरफ से बॉलिंग में प्रेशर रहेगा, जाहिर सी बात है बॉलिंग में प्रेशर रहेगा तो इंडिया के किसी विकेट्स को लोग गिराएंगे, ठीक है। तो उस केसेस से मैं टीम बना रहा हूँ, ठीक है। तो ट्रेविस हेड को फर्स्ट मैंने सेलेक्ट करा है और उसके बाद अगर विकेट्स गिरता है एम शॉट का तो यहाँ पे आपको जे फ्लिप यहाँ पे आते हुए आपको दिखेंगे, जे फ्लिप दिख, देखेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको हार्डी देखते हैं, हार्डी देखने के लिए मिलेंगे, तो हार्डी आएंगे। तो शुरुआत में अगर फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं तो इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं रहता है, ठीक है। एम शॉट भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एम शॉट को आप मैंने सेलेक्ट नहीं करा है किसी मैच में भी, लेकिन आप ज़रूर ट्राई करना है एम शॉट को किसी ना किसी मैच में, एक मैच में आप ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पे तीन लोग अगर रन बना दिए, अच्छा खासा सिलेक्शन भी कम है तो आपको अच्छा खासा पॉइंट ये लोग दे देंगे, कुछ डिफरेंट में चले जाएंगे। अगर देखो क्या होता है, अगर टॉप प्लेयर्स जो टॉप टॉप पिक के होते हैं, किसी का अगर गिरता है ना विकेट तो उसमें प्रॉफिट पता है किसको देखने को मिलता है, अपने को प्रॉफिट देखने को मिलता है, क्योंकि टॉप के प्लेयर्स चले जाते हैं ना तो यहाँ पे अब बाकी प्लेयर्स तो उनके सिलेक्शन में है नहीं, अगर सॉरी बाकी प्लेयर्स अगर सिलेक्शन में नहीं है तो नुकसान में कौन जाने वाला है, वो लोग जाने वाले हैं, आप लोग फ़ायदे में आ जाओगे, है ना। तो तीन प्लेयर को सेलेक्ट कर लिया। अब देखो इनके तरफ से फर्स्ट बैटिंग करा तो जाहिर सी बात है बाद में ये लोग बॉलिंग बहुत खतरनाक डेंजर किस्म के कराने वाले। तो मैंने बैंड्रॉफ और एलिस को ले लिया है और बस इनके सिवाय मैं रिचर्डसन को चाहिए तो आप ले सकते हो, लेकिन मैं बोलूँगा कि आप लोग या तो एलिस को ले लो या तो रिचर्डसन को ले लो, किसी को भी ले लो, किस कोई एक यहाँ पे बॉलर हो सकता है जो अच्छा परफॉर्म कर जाएगा और करेगा ही करेगा। आप बैंड्रॉफ को ले लेना। अगर सेकंड में ये लोग बॉलिंग कर रहे तो जाहिर सी बात है कि ये लोग अच्छे रूप धारण कर सकते हैं। और यहाँ पे इंडिया की तरफ से ही अपने को बैट्समैन को लेना पड़ेगा, तीन तीन ही इनके तरफ से हम लेंगे, बाकी हम किसी की तरफ से जाएंगे नहीं। डन। अब इंडिया की तरफ से बात किया जाए तो इंडिया की तरफ से अगर अभी तक हमने पांच उनके तरफ से सेलेक्ट करा है, ऑलराउंडर उनके तरफ से अगर थोड़ा ऑलराउंडर सेक्शन पर नज़र डालें तो हार्डी को हमने चुना है, बॉलर की तरफ से दो चुना है, तीन प्लेयर और एक चार प्लेयर और एक पाँच प्लेयर। हालांकि थोड़े से यहाँ पे आप लोग विकेट कीपर की तरफ से भी जा सकते हो, यहाँ पे एम वेड को भी आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। देन यहाँ पे मैं इंडिया की तरफ से चलता हूँ तो इंडिया की तरफ से आप लोग जाओगे तो यहाँ पे इंडिया की तरफ से श्रेयस अय्यर बेस्ट पिक रहेंगे आपके लिए, सिलेक्शन भी है। श्रेयस अय्यर को यहाँ पे लोग तो ऐसे कम लेंगे क्योंकि बाद में खेलने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे अगर विकेट्स वो लोग गिराते हैं तो उस केस में यहाँ पे श्रेयस अय्यर आपके लिए भगवान साबित हो सकते हैं। मान लो कि उधर से हमने तीन बॉलर लिया है, दो बॉलर, वो लोग अगर कमाल करते हैं, जैसे हार्डी को लिया मैंने, एलिस को लिया और यहाँ पे बैंड्रॉफ को लिया है, वो विकेट्स लेते हैं शुरुआत के, तो यहाँ पे इनके आने का चांस बढ़ जाएगा और ये बंदा आके कमाल कर देगा, है ना। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इनके साथ साथ हम यहाँ पे सूर्य कुमार यादव को लेना भूलेंगे नहीं, क्योंकि सूर्य कुमार यादव एक ऐसे प्लेयर हैं जो कि आपके लिए भगवान साबित हो सकते हैं। देन उस मैच के लिए ऋतुराज गायकवाड़ को हम लोग ज़रूर से लेंगे, ऋतुराज गायकवाड़ ऋतुराज गायकवाड़ कुछ भी लोग बोलते हैं। यहाँ पे ईशान किशन को हम लोग ज़रूर से लेंगे। ईशान किशन हालांकि देखते हैं कैसे परफॉर्म कर पाते हैं दोस्तों। वैसे तीन तीन विकेट कीपर हमने ले लिया है, लेकिन क्योंकि खेलने वाले शुरुआत में भी और कुछ कीपिंग से ही पॉइंट दे देंगे, इस बेसिस पे हमने लिया है। खास आप लोग भी बोलेंगे कि तीन तीन प्लेयर को आपने ले लिया है, बट यहाँ पे सीन ऐसा है कि ये बंदा उतरने वाला है, खेलने वाला है, उस बेसिस पे मैंने इसको लिया है। और एम विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगे, कुछ खेलेंगे भी, शुरुआत का पॉइंट है, शुरुआत में तो आपको खेलते हुए भी दिखेंगे। अदरवाइज आप चाहो तो यहाँ पे एम वेड को इग्नोर भी कर सकते हो। एम वेड को आपको इग्नोर करने मैंने लास्ट में चुना था, आपको भी पता है, तो बस उसी केसेस में मैंने चुना है। बाकी एक ही प्लेयर कोई बच रहा है जो कि यहाँ पे मैं जसवाल को इग्नोर कर दूंगा इस मैच के लिए, क्योंकि अगर हिट करके आउट होते हैं तो फिर कुछ ना कुछ पॉइंट तो ये बंदा दे देगा यार। प्रेशर अगर इंडिया पे आता है तो पॉइंट तो ये बंदा दे देगा, मेरे को छोड़ने का मन नहीं करता बट छोड़ना पड़ेगा मेरे को। और ये चार प्लेयर क्योंकि इधर से हो गए तो यहाँ पे मतलब मजबूरी बन जाता है एक छोड़ने का किसी एक को, किसी को भी एक। और इंडिया के किसी एक बॉलर को चुनना है तो मैं रवि बिश्नोई को तो छोड़ूंगा ही नहीं, क्योंकि रवि बिश्नोई एक अच्छे प्लेयर है। देन मैंने बिल्कुल बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया के पक्ष में ये टीम बनाया है, हालांकि इंडिया के भी प्लेयर्स हैं, इंडिया के अपने पांच टीम हैं, उन उधर से छः हैं। विकेट कीपिंग से पॉइंट दे देंगे, कुछ बैटिंग से पॉइंट दे देंगे, शुरुआत बैटिंग करें तो इनको कुछ चांस मिल सकता है, अगर हो सकता है तो कुछ नुकसान यहाँ से इधर से देखने को मिले। कैप्टन वाइस कैप्टन इस मैच के लिए बहुत मेन रहने वाला है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन मैं अभी आपके सामने ही सेलेक्ट करूँगा और आपको बोले बेस्ट पिक बताऊँगा। जैसे कि जे फ्लिप हो गया तो जे फ्लिप यहाँ पे खेलने वाला है बंदा, तो इसलिए मैंने लिया है। तीन तीन नंबर पर बंदा खेलेगा, चार नंबर पर हार्डी खेलेंगे, तो इसलिए मैंने लिया है। और टी हेड तो शुरुआत में खेलेंगे ही, टी हेड इस मैच के लिए अच्छा कि अगर पॉइंट बन गया देन आपके लिए ये बॉस है। देन अब देखते हैं क्या होता है।
बाकी रवि बिश्नोई विकेट्स लेते हैं किसी का भी एक, तो यहाँ पे एम शॉट का विकेट ले लेंगे। मैं यही सोच के चल रहा हूँ इंडिया के कोई भी बॉलर एक एम शॉट का विकेट लेकर चल दे, क्योंकि यहाँ पे जाता ही जाते हैं। रवि बिश्नोई लेते हैं उनका विकेट, ठीक है, लिया भी है। यहाँ पे एलिस भी विकेट लेते हैं, तो एलिस को और हैडी को ये सबको मिला के एक विकेट अगर मिलता है तो वो मैंने फेंक दिया इंडिया के किसी एक बैट्समैन जिसका नाम है यशस्वी जायसवाल, कैच आउट शायद हो जाए, क्योंकि कुछ भी हो सकता है नो डाउट दोस्तों। तो उस केसेस पे मैंने ये टीम बनाया है, आप लोग चाहो तो एम वेड को इग्नोर भी कर सकते हो, आपके ऊपर है। और एम वेड को इग्नोर करके आप लोग यहाँ पे एम शॉट को ले सकते हो, एम शॉट आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे। या तो आप एम वेड को इग्नोर करके यशस्वी जायसवाल को ले लो, लेकिन यहाँ से तीन तीन बॉलर रहे रखे हैं वो भी हजम नहीं होता। तो यहाँ पे एम शॉट को मैं बोलूँगा नहीं नहीं एक विकेट तो गिरेगा ही गिरेगा, और नहीं गिरता है तो भी पॉइंट बना के चल जाएगा बंदा। एम शॉट को भी आप ले सकते हो एम वेड को इग्नोर करके, एम वेड को इग्नोर करके आप लोग यहाँ पे उसे एम शॉट को ले सकते हो। एम शॉट यहाँ पे बात किया जाए, किसकी बात कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ बोथ ऑफ द टीम्स, यहाँ पे एम शॉट, ठीक है, सिलेक्शन भी ठीक ठाक है, ड्रीम टीम में भी आए थे, पॉइंट देते हैं, एक बॉलिंग कराने का चांस कम मिलता है, लेकिन यहाँ पे करते हैं बंदे, है ना। मैंने बना दिया टोटल टीम आपके आंखों के सामने है। और अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आ, खेले और ना खेलने की। तो चलिए अब यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो फर्स्ट में अगर देन बैटिंग कर रही है ऑस्ट्रेलिया, मैं सेकंड में अगर बैटिंग करे तो सेकंड में ऋतुराज गायकवाड़ की तरफ से ही जाना चाहूँगा कि ऐसे प्लेयर हैं। अदरवाइज लास्ट मैच में देखो ए, मैं वॉइस कैप्टन की बात कर रहा हूँ, वॉइस कैप्टन अगर आपको जाना है तो सीधा सीधा आप सूर्य कुमार यादव, नहीं तो यहाँ पे आप लोग इनके तरफ से जा सकते हो, और चाहो तो एज ए कैप्टन के रूप में भी चुन सकते हो दो प्लेयर्स को। अगर सेकंड में बैटिंग इंडिया का आ रहा है, इंडिया का सेकंड में बैटिंग आ रहा है, और जिस तरह से टीम हमने बनाया है इस टीम के बेसिस पे आप लोग इन दो प्लेयर्स को वाइस कैप्टन या कैप्टन के रूप में ले सकते हो। डन। उसके बाद बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो इस केस में मैंने ऋतुराज गायकवाड़ को लिया है, तो आप चाहो तो सूर्य कुमार यादव को भी ले सकते हो, ये तीन पिक, ठीक है। और हालांकि किशन भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं ऋतुराज गायकवाड़ की तरफ से मोस्ट जाना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पे चार नंबर पे बैटिंग करने का चांस मिलेगा यहाँ पे सूर्य कुमार यादव को, तो यहाँ पे दो विकेट्स गिरेंगे तभी जाके ये आएंगे, है ना। तो है थोड़ा सा डिफ़िकल्ट, बट बट हाँ भगवान हो सकती है इस मैच के लिए, ईशान किशन भी भगवान हो सकते हैं नो डाउट। तो ये तीन ही प्लेयर्स, बाकी मैं श्रेयस अय्यर बाद में खेलेंगे तो उनके तरफ से मैं नहीं जाना चाहूँगा। अगर शुरुआत में खेलते हैं देखा जाएगा, लेकिन शुरुआत में खेलने का चांस आ नहीं रहे, नहीं खेलेंगे वो। इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कौन सा प्लेयर दिख रहा है जो आपके लिए भगवान हो सकता है। तो शुरुआत में अगर बैटिंग करें तो यहाँ पे इनके तरफ से कोई बॉलर भी हो सकता है एक, क्योंकि जाहिर सी बात है कोई बॉलिंग तो हो सकता है। तो वॉइस कैप्टन आप लोग थोड़ा सा जुआ खेल सकते हो। अब चाहे वो आप लोग बैंड्रो पे चले जाओ as a vice captain, captain नहीं एज ए वाइस कैप्टन, क्योंकि रिस्क हो जाता है। तो रिस्क अगर जाना है बैट बैट्समैन की तरफ से थोड़ा बहुत जाया करो, हालांकि बॉलर की तरफ से जाते हो तो एक सेफ जोन में चले जाते हो, विकेट एक भी बंदा ले ही लेगा, तो आप लोग को यहाँ पे पचास पॉइंट करीब देखने को मिल जाएगा, चालीस पॉइंट तो मतलब पैंतीस चालीस पॉइंट पचास पॉइंट आपको मिल जाएगा। वाइस कैप्टन आप चुनते हो तो पचास पॉइंट का आप लोग यहाँ पे आपका बन जाता है। अगर किसी बैट्समैन को चुनते हो और बैट्समैन आके आउट हो जाए तो आपके लिए वो एक बहुत ही वीक पॉइंट बन जाएगा और यहाँ पे हारने का चांस बन जाता है आपका। तो इसीलिए बॉलर एक सेफ जोन होता है और विकेट्स इनके तरफ से बॉलर पे मैं बोलूँगा कि आप वाइस कैप्टन खेल सकते हो, बंदा परफॉर्म कर सकते हैं इनके तरफ से। अब यहाँ पे बात रहता है विकेट्स इनके तरफ से थोड़ा बहुत अगर आपको जाना है तो आप ऋतुराज गायकवाड़ एंड मैं बोलूँगा टी हेड की तरफ से जा रहा हूँ मैं। टी हेड बार बार क्यों चुन रहा हूँ मैं, आप लोग डिफरेंट चुनना, ठीक है। मैंने ये नहीं बोल रहा हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन मैं उधर शेयर करूँगा आपके साथ टीम, और टीम के बेसिस पे जो होता है वो भी शायद हो सके तो मैं एक वीडियो और लाऊंगा और कैप्टन वाइस कैप्टन को सुधार के कि किस टीम में कैसे चुनने हैं तो किस टीम में कैसा वाइस कैप्टन होना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है ना। आप लोग समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि मान लो ये टीम बनाया अपने बेसिस पे, है ना, कि मतलब इसमें ऐसा प्लेयर ऐसा विकेट लेगा तो उस केसेस में कौन सा कैप्टन कौन सा वाइस कैप्टन चलेगा। तो इस चीज़ को समझ के मैंने उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं चुना है, लेकिन अगली बार से मैं चुनूंगा ज़रूर से, टेंशन ना लेना आप लोग। नेक्स्ट वीडियो भी आएगा तो मैं चुनूंगा, टेंशन ना लो आप लोग, ठीक है। तो ट्रेविस हेड को हमने दे दिया, आप चाहो तो इनके तरफ से बॉलर भी हो सकते हैं, तो बॉलर की तरफ से भी थोड़ा बहुत आप लोग यहाँ पे वाइस कैप्टन के रूप में रूप में लोगों ने लिया भी है, आप देखो खुद अपने आंखों से देखो, यही चीज़ होता है दोस्तों। फिलहाल मैं इनके तरफ से जा रहा हूँ, आप एम शॉट की तरफ से तो कुछ आस नहीं, आशा नहीं कर सकते कि वो एकदम मैन ऑफ द मैच बन जाए बंदा कि आपके लिए, ऐसा तो नहीं हो सकता। बाकी अब मैच है कुछ भी हो सकता है, बट ये फ़िलहाल के लिए है मेरा पिक। आपको कैसा लगा ज़रूर से कमेंट बताना, और हाँ एक वीडियो को लाइक आप लोग कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, and thank you so much. और Telegram ज़रूर से ज्वाइन करना, Telegram ज़रूर से ज्वाइन करना। और uh, आपके लिए बहुत सारी चीज़ें बताते हैं, बहुत सारे सुझाव आपके लिए देते हैं हम। कॉन्टेस्ट में मोस्ट प्रोबेबली लॉस में जा रहे हो, दो सेलेक्ट करो, अप्लाई करो, और ज़्यादा रुपए नहीं है तो देन ये वाला ट्राई करो, आप ट्राई कर सकते हो, <clears throat> अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। दो सौ लगा के चार सौ रुपये आपको मिल जाएंगे। और इसमें मैं मैं बोलता हूँ सेफ रहता है ना, एक बंदा भी गलत सेलेक्ट करा है मज़े में हो। और पता है क्या करना, टीम कब बनाना, टीम आप पहले से ही बना लेना इसमें, और सुधार टाइम पे आप ध्यान रखना, वो शायद वो अगर टाइम पे ना आए तो बैकअप अगर ऐड नहीं कराए तो आपके लिए फ़ायदा हो जाता है, है ना। तो वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe, and thank you so much for watching this video, and don't forget to join Telegram. Thank you so much.